अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे।
Welcome to my channel learn with study. दोस्तों this is the algebra part thirteen. इसमें हम देखेंगे मैक्सिमा एंड मिनिमा के कुछ अलग कॉन्सेप्ट जो SSC EXAMS में पूछे जाते हैं, समटाइम्स SSC एग्जाम में आते भी हैं क्वेश्चन को, तो उसको हम कैसे सोल्व करना सीखेंगे कि दो से थ्री सेकेंड में हम कंप्लीट कर सकते हैं। अभी तक आपने मेरे पार्ट वन से पार्ट ट्वेल्व तक की वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले उसको देख लें ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो देर नहीं करते हम स्टार्ट करते हैं। ये ये क्या है, एक पैटर्न है। पैटर्न का मतलब कर रहा है कि अगर a plus B कहा और ए बी फाइंड आउट करने को कहा तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट होगी। अगर ए बी दे दिया और कहा गया कि a plus B find out करना हो तो इसकी मिनिमम वैल्यू डिफाइंड होगी। अब मैक्सिमम और मिनिमम डिफाइन करने के लिए आपको कैसे करना है वो मैं बता रहा हूँ। जैसे देखो SSC EXAMS के ही क्वेश्चन से लेके चलते हैं। जैसे देखो ये SSC EXAMS का क्वेश्चन आया हुआ कि a plus B is equal to ten, तो ए बी की वैल्यू, तो अभी मैंने बताया था अगर प्लस के फॉर्म में और मल्टीप्लाई के फॉर्म में पूछेगा तो हमेशा मैक्सिमा वैल्यू पूछेगा, और मल्टीप्लाई के फॉर्म में दिया हो और प्लस की वैल्यू पूछेगा, समेशन की वैल्यू पूछेगा मतलब, तो उसमें मिनिमा वैल्यू होगी। ठीक है, तो अब देखो जैसे हमें दो क्वांटिटी दी हुई है, दो क्वांटिटी का मल्टीप्लाई पूछ रहा है, तो इसको हम क्या करते हैं, ब्रेक कर लेते हैं। फाइव और फाइव ब्रेक कर लिए तो पाँच पाँच कितना हो गया, दस। तो ए की वैल्यू फाइव हो गई और बी की वैल्यू क्या हो गई, फाइव। तो मैक्सिमम ए बी की वैल्यू क्या हो गई, ए बी की वैल्यू फाइव इंटू फाइव तुम्हारी कितनी हो गई, ट्वेंटी फाइव। तो ये तुम्हारी हो गई मैक्सिमम वैल्यू। सेम उसी तरह देखो a plus B plus C की क्या चाहिए मैक्सिमम वैल्यू थर्टी है, थर्टी को क्या कर लो तीन पार्ट में बांट लो क्योंकि तीन क्वांटिटी है। ठीक है, चार तीन क्वांटिटी है तो टेन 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 कर लिए, तो ए बी सी की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, ten into ten into ten, तुम्हारी कितना हो गई, दस दहा में सौ, सौ दहा में वन थाउजेंड। तो इस तरह से आपका ये आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है कि a plus B a plus B plus C equal to nine दिया। क्वेश्चन इसकी मैक्सिमम बोल रहा है a plus one B plus one C plus one, तो पहले तीनों को ऐड कर लो। कभी ये नहीं कर देंगे कि तीन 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 कर लिए तो तो ए बी सी की वैल्यू देखो, दोनों चीज मैं बता रहा हूं। जैसे देखो इसको ऐड करो, a plus one plus B plus one plus C plus one, ठीक है, इसको ऐड करो तो देखो a plus B plus C की वैल्यू तुम्हारी क्या है, नाइन, और वन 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 कितना हो गया, थ्री, यानी इसकी वैल्यू क्या आ गई, ट्वेल्व। ट्वेल्व को किस में तीन पार्ट में बांटना है, एक दो तीन, तो ट्वेल्व को तीन पार्टों में बांट लो। जैसे देखो हम क्या करेंगे, a plus one plus B plus one plus C plus one, ठीक है। इसको हम बारह आ गया, बारह को तीन हिस्सों में बांट लो, थ्री थ्री थ्री, इसी का मल्टीप्लाई पूछ रहा है तो मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो गया, तितली के नौ नतली सत्ताईस, सॉरी देखो नौ तीन बारह, इसको चार चार के पार्ट में बांटोगे ना, बारह कैसे आएगा, फोर फोर एंड फोर, ठीक है, तब बारह आएगा ना, चार चार बारह हमारा आया तो बारह को चार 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 चौके सोलह, सोलह चौके चौसठ, ये तुम्हारा क्या हो गया आंसर, ठीक है। कभी ऐसे मत कर देना कि इसको थ्री, इसको थ्री और इसको थ्री करके इसकी वैल्यू तीन इंटू फोर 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 ऐसे भी आ जाएगा, बट आपको चाहिए इस वे से भी कर सकते हो, उस वे से भी कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कह रहा है कि a plus three b plus one c plus one. क्यों मैं इसको बोला हूं कि इस वे से नहीं कर सकते, क्योंकि इस वे से करोगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो जाएगी। हम हमारा जो बेटर वे है, कॉन्सेप्ट वे, वो है ये वाला वे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन कर रहा है इन की a plus b plus c equal to क्या है सिक्स, तो इसकी वैल्यू फाइंड आउट करो, इनको सम कर लो, सम करोगे तो क्या हो जाएगा a plus b plus c, इनका सम कर लो, जैसे a plus three plus b plus one plus c plus two, sum करोगे तो क्या हो जाएगा, देखो a plus b plus c की वैल्यू तुम्हारी plus three plus one plus two, ठीक है। अब देखो a plus B की वैल्यू c की वैल्यू सिक्स गिवन है, प्लस तीन दो पाँच एक छः बारह। अब बारह को ऐसे ब्रेक करो, देखो बारह को ऐसे तीन पार्ट में ब्रेक करना है तो क्या करोगे, फोर फोर फोर, तो इसी की मैक्सिमम वैल्यू पूछ रही है तो मल्टीप्लाई कर लो, मैक्सिमम तीनों की मल्टीप्लाई में तो सिक्सटी फोर, ये तुम्हारा क्या हो गया आंसर। अब मैंने अभी बताया था नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो क्या रहा है कि अगर ए बी की वैल्यू गिवन है और ए प्लस बी की वैल्यू पूछ रही है तो उसकी मिनिमम वैल्यू ही हमेशा मिलेगी। तो जैसे देखो A B equal to hundred है तो ए प्लस बी की मिनिमम वैल्यू, अब ये देखो हम क्या कर सकते हैं, इसको टेन इंटू टेन कर लें तो A plus B ten plus ten, क्योंकि टेन इंटू टेन हंड्रेड होगा, यानी तुम्हारा क्या हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी इसकी क्या होगी minimum value. A plus A B C की वन ट्वेंटी फाइव, तो A plus B plus C plus eight की मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करो। इसको हम तीन क्वांटिटी है five into five into five में ब्रेक कर लें, ठीक है, तभी तो तीनों क्वांटिटी में ब्रेक कर ले। तो A plus B plus C पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच और पहले से आठ है, पंद्रह प्लस आठ कितना हो गया तुम्हारा ट्वेंटी थ्री। नेक्स्ट देखो एक बहुत ही कॉन्सेप्ट कह लो इसको या फॉर्मूलाज कह लो, ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, इससे भी डायरेक्ट SSC एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे देखो x is equal to दिया है कि four A B divided by A plus B, question कहा कि x plus two ए, देखो यहाँ फोर है तो यहाँ टू कर रहा है, x plus two A divided by x minus two A plus x plus two B divided by x minus two B, तो इसकी वैल्यू तुम्हारी होगी हमेशा टू। उसी तरह देखो अब सेम चीज है, टू ए बी के जगह फोर ए बी के जगह पे यहाँ पे टू ए बी कर, कर दिया गया है। तो अगर यहाँ पे टू कहा रहेगा तो इसका यहाँ पे क्या रहेगा, हाफ ए रह जाएगा, ठीक है। तो x plus a x minus a इस, इस फॉर्म में सेम रहे तो इसकी वैल्यू भी क्या होती है, टू। जैसे देखो सेम यही क्वांटिटी अगर यहाँ पे फोर है, इस टाइप्स के फॉर्मेशन हो, फोर है तो यहाँ पे क्या है तुम्हारा टू और यहाँ भी टू, तो इसकी वैल्यू भी क्या होगी टू, सेम फॉर्मेशन में है। उसी तरह अगर यहाँ पे टू है और यहाँ पे तो क्या है, सिर्फ टू का डिवाइड करेंगे हाफ तो ये बन जाएगा, इसकी वैल्यू तुम्हारी क्या होगी टू। जैसे ये देखो, ये भी SSC EXAMS में क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन कह रहा है कि देखो x is equal to four root six, root six को हम लिख सकते हैं ना root three into root three, क्योंकि वो नीचे भी दे चुका है, ठीक है। तो ये फॉर्म में बन गया, देखो four root a b divided by क्या, नीचे root a plus root b के फॉर्म में बन गया। तो अभी हमें पता था कि इस तरह की वैल्यू हो तो इसकी वैल्यू क्या होती है, देखो ए यहाँ पे तुम्हारा रूट थ्री आ जा रहा है और b equal to root two आ रहा है, यही रूट ए और रूट बी की वैल्यू, तो इसकी वैल्यू डायरेक्ट हम क्या लिख देंगे टू। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ कमेंट्स करना ना भूलें। अगर कमेंट्स करते हैं तो मेरे को पता चलता है कि आपको कितना समझ में आया और कितना नहीं आया। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो कमेंट्स करना ना भूलें, साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं आपको रेगुलर जो कंटिन्यू सीरीज ALGEBRA का आज कंप्लीट करा दूं। Thank you, bye bye.